Hello students, welcome back. तो स्टूडेंट्स, अपन अध्याय एक पढ़ रहे थे शीतयुद्ध का दौर। आज पढ़ेंगे उसका Part-3। Part-1 और 2 आपने पढ़ ही लिया होगा, नहीं पढ़ा तो उसका लिंक मिल जाएगा आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जा कर के आप वीडियो देख सकते हैं दोनों। ठीक है, तो आज हमारा काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्यूबा मिसाइल संकट। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अक्सर पूछा जाता है परीक्षा में। ठीक है, तो क्यूबा जो था वो अमेरिका के तट पर स्थित होता है। क्यूबा कहाँ था? ये अमेरिका है, ये सोवियत संघ है। क्योंकि शीत युद्ध के दौरान अपन पढ़े थे, दो महाशक्तियाँ थीं, एक अमेरिका था, दूसरा सोवियत संघ था। पूरा विश्व दो भागों में, दो खेमों में बट गया था। ठीक है, तो लड़ाई की मेन जड़ तो यही थे, सोवियत संघ और अमेरिका। शीत युद्ध इन्हीं दो महाशक्तियों के कारण ही हुआ था। ठीक है, तो जो क्यूबा होता है वो अमेरिका के करीब होता है स्थित, मान लीजिए यहाँ पे। ठीक, क्यूबा अमेरिका के तट पर, ये है अमेरिका, इसी के तट पर स्थित एक द्वीपीय देश था, लेकिन वह सोवियत संघ का मित्र है। इसकी दोस्ती करीब, मतलब ये अमेरिका के पास ज़रूर है, लेकिन इसकी दोस्ती दूर वाले से होती है। दूर कौन है? सोवियत संघ। इससे इसकी मित्रता है, दोस्त है ये इसका। सोवियत संघ क्यूबा का मित्र होता है। ठीक है, क्योंकि सोवियत संघ उसे वित्तीय सहायता देता था। सोवियत संघ था, इसकी मदद करता था, इसे रुपया पैसा जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी तो इसकी हेल्प करता था, इसलिए इसकी दोस्ती सोवियत संघ से हो गई। ठीक है, 1962 में सोवियत संघ ने क्यूबा पर अपनी मिसाइलें तैनात कर दी। 1962 में ये सोवियत संघ क्या करता है, यहाँ से अपनी मिसाइल ला करके यहाँ पर तैनात कर देता है। ठीक है, ताकि अमेरिका, क्योंकि शीत युद्ध चल रहा था, ताकि अमेरिका डर जाए। ठीक है, यहाँ पर अमेरिका निशाने पे आ गया, क्योंकि यहाँ पे मिसाइल लगा दी जाएगी तो कभी भी मिसाइल से अमेरिका को उड़ा सकते थे वो। ठीक है, तो अमेरिका उस समय घबरा गया था, लेकिन अमेरिका को तुरंत ये सूचना मिलती नहीं, काफ़ी लगभग एक सप्ताह के बाद उसे पता चलता है कि सोवियत संघ ने उसके मतलब तट पर अपनी मिसाइल तैनात कर दी है, जो पड़ोसी देश है उसका क्यूबा, वहाँ पे। ठीक है, तो यही बात उन्नीस सौ बासठ में पूछा जाता है, ये सन भी याद रखो। उन्नीस सौ बासठ में सोवियत संघ ने क्यूबा पर अपनी मिसाइल तैनात कर दी, जिससे अमेरिका निशाने पर आ गया, है ना, यहाँ पे बिल्कुल उसके पास में ही है। ठीक है, और सोवियत संघ ने दोस्ती इसीलिए की थी कि ताकि अमेरिका डरता रहे, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से अगर वो अपनी मिसाइल चलाता तो अमेरिका तक आने में दिक्कत होती उसे, यहाँ से फायरिंग करना या लड़ाई लड़ना मुश्किल था, इसीलिए उसने इससे दोस्ती कर ली ताकि अमेरिका के बारे में उसे पूरी जानकारी होती रहे, क्योंकि ये अमेरिका के करीब स्थित है, है ना। अब अमेरिकी जो उस समय राष्ट्रपति थे जिनका नाम था कैनेडी, कैनेडी को जब पता चलता तो उन्होंने आदेश दिया कि सोवियत संघ के जहाज़ों को क्यूबा आने से रोका जाए। जब सोवियत संघ के जो जहाज़ थे वो यहाँ से आ रहे थे क्यूबा इधर से, ठीक है, तो अमेरिका ने क्या किया, यहाँ पे रोकने का प्रयास किया, अपनी सेना भेज दी। ठीक है, कि उसके जो जहाज़ आ रहे हैं वो यहीं पर रोक दिए जाएं ताकि वो क्यूबा ना पहुँच पाएँ। ठीक है, तो जो कैनेडी होते हैं वो अमेरिका के उस समय राष्ट्रपति होते हैं, उन्होंने आदेश दिया सोवियत संघ के जहाज़ों को क्यूबा आने से रोका जाए। इस स्थिति को देखकर ऐसा लगा कि युद्ध होकर रहेगा। पूरे विश्व को घबरा रही थी पूरी दुनिया कि अब तो लग रहा है युद्ध इनके बीच हो जाएगा, क्योंकि अब इनके जहाज़ों को रोकेंगे तो युद्ध तो होना ही होना है, जब दोनों आपस में टकराएंगे तो युद्ध हो जाएगा, ठीक है, लेकिन होता नहीं है। सारी दुनिया इस स्थिति को देखकर घबरा गई, डर गई। इसी संकट को शीत युद्ध का चरम बिंदु कहा जाता है। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है शीत युद्ध का, शीत युद्ध का जो चरम बिंदु किसे कहा जाता है, तो यही है वो क्यूबा मिसाइल संकट को ही शीत युद्ध का चरम बिंदु कहा जाता है, ठीक है। हम्म, इस घटना को हम क्यूबा मिसाइल संकट के नाम से भी जानते हैं। यही घटना है जो जिसे हम क्यूबा मिसाइल संकट के नाम से जानते हैं। अंत में दोनों गुटों ने युद्ध को टालने का फैसला लिया। बाद में बोले अब हम नहीं लड़ेंगे। पहले ऐसा लगा था कि ये दोनों लड़ ही जाएंगे, क्योंकि अमेरिका ने अपनी सेना भेज दी अब सोवियत संघ के जहाज़ों को रोकने के लिए, तो देख कर के तो ऐसा ही लगा कि अब ये आपस में लड़ने ही वाले हैं। पूरा विश्व यही सोच रहा था, यानी कि सारी दुनिया घबरा गई कि ये दोनों महाशक्तियाँ अब टकरा जाएंगी आपस में, आगे क्या होगा। लेकिन बाद में ये युद्ध टाल लेते हैं, ये लड़ते ही नहीं हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये युद्ध टल जाता है। इसी को हम शीत युद्ध के नाम से जानते हैं। यही शीत युद्ध का सबसे चरम बिंदु है, ठीक है, क्योंकि यह सबसे बड़ी घटना थी। शीत युद्ध का मतलब यही है कि वास्तविक युद्ध नहीं होता है इसमें, ठीक है। तो सबसे बड़ा अगर उदाहरण कोई है शीत युद्ध का तो यही है क्यूबा मिसाइल संकट। अब नेक्स्ट देखेंगे जापान पर परमाणु हमला। ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। जापान का परमाणु हमला, यानी कि अमेरिका ने जापान पर परमाणु हमला क्यों किया या किन दो शहरों पे किया, ठीक है, या कौन सी सन में किया। तो देखते हैं, अमेरिका ने जापान के दो शहरों पर परमाणु बम गिराए। कौन-कौन से वो दो शहर थे? पहला था हिरोशिमा। क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमेरिका ने हिरोशिमा पर कब परमाणु बम गिराया, तो इसकी डेट है 6 अगस्त 1945, ठीक है। और दो बम गिराए थे। दूसरी कौन सी जगह थी? नागासाकी, ये गिराया था 9 अगस्त 1945 में, ठीक है। इस घटना के बाद अमेरिका की बहुत आलोचना हुई। अमेरिका ने दो जगह यानी कि जापान में दो शहरों के, के ऊपर परमाणु बम गिरा दिए थे। उस समय लोगों को यह समझ तक नहीं थी कि परमाणु बम होता क्या है, यानी कि सब लोग नहीं जानते थे 1945 में। जब सबसे पहले उन्नीस, छः अगस्त 1945 में हिरोशिमा पर परमाणु बम गिराया गया था जापान में, तो वहाँ की जनता ये समझ रही थी कि सूर्य टूट करके गिर गया है नीचे, कि उन्हें पता ही नहीं था कि परमाणु बम क्या होता है। उसमें लगभग अस्सी हज़ार लोग मारे गए, जल के राख हो गए, ठीक है। परमाणु बम जब उन्होंने ऊपर से गिराया तो 500 फीट ऊंचाई से ही वो फट गया, यानी कि आग का गोला ही गिरा था नीचे। तो लोगों को ये लगा कि सूर्य का कोई पिंड टूट करके गिर गया।
क्योंकि उस समय लोगों को समझ नहीं थी कि परमाणु बम भी कोई चीज़ ऐसी होती होगी जो जला करके एकदम से राख कर देगी सबको, ठीक है। तो अस्सी हज़ार से ज़्यादा लोग चल करके एक झटके ही में राख हो गए और उनके घर और मकान दुकान सब तहस नहस यानी कि जल कर के राख ही हो गए सब कुछ, ठीक है। जहाँ बम गिरेगा वहाँ कुछ रहेगा ही नहीं। तो पहले हिरोशिमा पर गिराया था, उसके बाद तीन दिन बाद फिर से नौ अगस्त 1945 में नागासाकी के ऊपर फिर से बम गिरा दिया जाता, वहाँ भी पचास साठ हज़ार लोग मारे जाते हैं, ठीक है। तो बहुत भयानक तबाही थी ये। और इससे जो बम जहाँ गिरता है उस समय तो सब कुछ नष्ट हो ही जाता है, उसके बाद भी काफ़ी तबाही रहती है, क्योंकि जो बम होता है उसमें काफ़ी विषैली गैसें होती हैं, इसकी वजह से रेडिएशन की वजह से लोग काफ़ी दिन तक बाद में भी मरते रहे वहाँ पे, ठीक है, विषैली गैसों की वजह से। चलो पढ़ते हैं। इस घटना के बाद अमेरिका की बहुत आलोचना हुई, यानी कि सबने बहुत भरा बुरा कहा, उल्टा सीधा कहा, आलोचना हुई। आलोचना का मतलब उसकी बहुत ज़्यादा बुराइयाँ हुई, क्योंकि जापान आत्मसमर्पण करने ही वाला था। जापान ने बोल दिया था कि भाई हम आपके लिए सरेंडर कर देंगे, लेकिन फिर बम गिराने की ज़रूरत क्या थी, है ना। ऐसे में बम गिराने की क्या ज़रूरत थी, लेकिन अमेरिका बाज नहीं आया। उसने उसे दिखाना था कि हम बहुत ज़्यादा शक्तिशाली हैं, हमारे पास ऐसे बम हैं कि हमसे अगर पंगा लोगे तो हम जल मतलब पल भर में आपको जला के राख कर देंगे। इसलिए उस वो दिखाना चाहता था पूरे विश्व में कि हमारे पास ऐसे बम हैं जो कि हम जलाकर किसी को भी राख कर सकते हैं। इसलिए उसने दिखाने के लिए अपने बम का प्रयोग किया था वहाँ पे, ठीक है। लेकिन अमेरिका ने कहा कि द्वितीय विश्व युद्ध जल्दी समाप्त हो जाए ताकि जनहित की हानि को रोका जाए, इसलिए हमने बम गिरा दिया, ठीक है। तो 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध भी चल रहा था, तो अमेरिका ने बहाना बना दिया कि हमने इसलिए बम गिराया ताकि जो द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा है ना वो समाप्त हो जाए और जनहित जनहित की जो हानि बच जाए। लेकिन ऐसा नहीं था, उसका मतलब ही कुछ और था। देखते हैं हमला का उद्देश्य, जो अमेरिका ने क्यों किस उद्देश्य से हमला किया। तो अमेरिका सोवियत संघ को दिखाना चाहता था कि वह महाशक्ति है, क्योंकि ये दो महाशक्तियाँ थीं, एक तो सोवियत संघ और दूसरी कौन थी थी अमेरिका। इन्हीं के बीच तो युद्ध चल रहा था, शीत युद्ध। तो ये सोवियत संघ को वास्तव में दिखाना चाहता कि वास्तव में हम महाशक्ति हैं, देख लो ये नतीजा हुआ हमसे पंगा लेने का, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के बटन को दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटी के आइकन को भी दबा दें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बिल्कुल टाइम पर। धन्यवाद, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में।